हेलो दोस्तों, Electronics.com dot Raj में आपका स्वागत है। दोस्तों आज आप जानेंगे कि किसी भी कंपनी के woofer में SMPS जो सर्किट होता है उसका पावर सप्लाई बहुत लोग बोलते हैं, बहुत लोग उसको SMPS बोलते हैं, ठीक है। अगर ये ख़राब हो जाए और ना मिले मार्केट में तो इसका अल्टरनेटिव क्या है, इसके बदले आप क्या लगा के अपना काम चला सकते हैं, ठीक है। आप woofer को तो फेंक नहीं सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका जो मेन किट है वो सही है। और पावर सप्लाई पहले क्या होता था, transformer आता था, transformer के बदले अब क्या किया गया, उसमें SMPS डाल दिया जाता है, पावर सप्लाई डाल दिया जाता है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, आप बारीकी से समझिए, बिल्कुल आसान वीडियो है, एक बच्चा भी कर सकता है इसको अगर केयर से देखे तो, ठीक है। तो आपको अल्टरनेटिव में फिर वही पुराना जो transformer पहले आता था, आपको एक transformer लेना है, ठीक है, और उसको कैसे लगाना है उस बारे में आप देखिए, पूरा वीडियो देखिए, आपको बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, इसको आप यहाँ से निकाल दीजिए, इसको सारे कनेक्टर्स जो भी हैं सबको रिमूव कीजिए, ठीक है। उसके बाद पीसीबी भी आप निकाल के हटा सकते हैं। और आपको transformer लेना है बारह जीरो बारह, ठीक है, दो एम्पियर में लेना है, ठीक है, तीन एम्पियर चार एम्पियर नहीं लेना आपको, दो एम्पियर सफिशिएंट है, डेढ़ एम्पियर भी आपको चलेगा। तो इस किट में पूरा बुरी तरह से ये ख़राब हो चुका है, ठीक है, इसको मैं हटा देता हूँ। अब देखिए जलने का ही धुआं है और ये सब कुछ नहीं। बाकी अब देखिए यहाँ पे ये आपका एसी लीड है, ठीक है, इनपुट प्लस माइनस एसी का जो फेज और न्यूट्रल जो है इसी के थ्रू आता है। उसके बाद यहाँ पे स्विच है, स्विच के दो लेकर दो पॉइंट, ठीक है, और ये आपको जो था इस किट में जाने वाला आउटपुट के लिए है, ठीक है। SMPS जो आउटपुट निकल रहा था वो इस तार के वहाँ से जा रहा था। अब देखिए आपको transformer लेना है तीन लेग वाला, बारह जीरो बारह, ठीक है। और ये देखिए प्राइमरी, प्राइमरी वाइंडिंग का वायर हो गया, इसमें आपको इनपुट देना है, और ये आपका हो गया सेकेंडरी जो कि आपको सर्किट में जाएगा। और ये इसमें दिया है, ये अलग से दिया है, अलग से इसमें जीरो बारह का सप्लाई आउट होता है, उसके लिए ये भी woofer में यूज़ होता है। किसी किसी woofer में आप देखेंगे सात ये है ना, तीन दो पाँच दो सात, सात वायर वाले भी transformer यूज होते हैं, तो उसी सब transformer का है ये जो woofer है, उसी ये जो transformer है उसी टाइप के woofer का है, ठीक है। इसमें आपको इसका भी कोई काम नहीं, इसको आप छोड़ दीजिए, ठीक है। इसका काम है आपको इसमें एसी आपको इन करना है। अब इन करने के लिए देखिए ये है, अगर आप डायरेक्ट इस दोनों में जोड़ देते हैं, ठीक है, तो आपका स्विच काम नहीं करेगा, ठीक है। स्विच को भी आपको काम कराना है तो आप क्या कीजिए, सारे कनेक्टर्स को कट कर दीजिए। इसको थोड़ा सा और हो जाने के बाद इसको यहाँ से छील दीजिए और इसको भी छील दीजिए। उसके बाद इस दोनों को भी अब देखिए इसका कोई भी एक लेग और इसका कोई भी एक लेग, कोई भी एक लेग, ठीक है, आप दोनों को ज्वाइंट कर दीजिए। ज्वाइंट करने से पहले आपको क्या करना है, स्लीव लगा देना है, ताकि क्या होगा कि ये तार कहीं और टच ना होगा। देखिए किसी भी वायर का आप यूज़ कर सकते हैं, दोनों में से किसी एक को आप यहाँ पे जोड़ दीजिए, इसमें या इसमें, किसी में। इसका भी कोई वायर ले सकते हैं आप, इसका भी कोई वायर ले सकते हैं। आप बात को गौर से समझिए, बिल्कुल आसान तरीके से आपको समझ में आने वाला है पूरा वीडियो, ठीक है। सोल्डरिंग मैं इसलिए कर दे रहा हूँ ताकि लूज ना रहे और कभी-कभी ये हिलने डुलने से टूटे नहीं और इसमें एक्स्ट्रा नॉइज़ ना आए, ठीक है। उसके बाद स्लीव को फिर से देखिए लगा दीजिए, ये क्लियर हो गया। अब फिर चार वायर दो वायर में बदल गया। अब जो दो वायर बदला है, इस दो वायर में से ये दो वायर जोड़ना है, ठीक है। अब यहाँ पे भी कोई भी किसी में जोड़ दीजिए आप, इसको यहाँ जोड़िए या इसको यहाँ जोड़िए, इसको यहाँ, इसको यहाँ, कोई मतलब नहीं है, बस दोनों को अलग-अलग दोनों में जोड़ना है, ठीक है। अब देखिए उसके लिए आपको क्या करना है, फिर यहाँ पे भी आपको स्लीव देना है। ये तीन नंबर स्लीव है, आप दो नंबर स्लीव भी यूज कर सकते हैं, थोड़ा सा और पतला हो जाएगा। स्लीव में है जितना नंबर बढ़ेगा उसका मोटाई उतना बढ़ते जाएगा। देखिए मैं इसको यहाँ कनेक्ट कर रहा हूँ और दूसरे को यहाँ। मैं बार बार बोल रहा हूँ किसी को कहीं पे भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद फिर से आपको क्या करना है, हल्का हल्का इसमें सोल्डिंग ज़रूर कर देना है। सोल्डिंग कर देने से क्या होगा, लूज रहने का चांसेस ख़त्म हो जाएगा और हिलने डुलने से तार टूटेगा नहीं और जो हिलने डुलने से करकराहट आता है वो सब भी नहीं आएगा। और मैं आपको बता दूं कि एस एम पी एस का जो प्राइस है और transformer का प्राइस लगभग सेम ही होता है, तो आपको घबराने का बात नहीं है कि आपका जो एस एम पी एस किट ख़राब हो गया तो आप क्या करें, woofer को फेंक दें, दूसरा woofer लें, ठीक है। इस तरह आप करें और ख़ुद से करें, ठीक है, खुद से आप कर सकते हैं, बिल्कुल आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अब जैसे ये हो गया, ठीक है, तब आपका यहाँ पे सप्लाई आने लगा। अब मैं इसके लीड को सप्लाई में लगा दे रहा हूँ, देखिए मैंने सप्लाई में लगा दिया, ठीक है। अब देखिए ये जो बीच वाला जो हो गया बारह जीरो बारह, बीच वाला हो गया, देखिए स्पार्क हो रहा है, ये दोनों में भी स्पार्क हो रहा है, ये दोनों यानी transformer आपका सही है, स्पार्क हो रहा है, transformer सही है। आप मीटर से भी आप कंटिन्यूटी चेक कर सकते हैं, ठीक है। पर मैं कोशिश कर रहा हूँ कि बिना मीटर का ही आप करें, क्योंकि सब दोस्तों के पास मीटर नहीं दिखे। अब मैं स्विच यहाँ से, यहाँ से स्विच को ऑफ कर दिया, ठीक है। तो देखिए स्पार्किंग बंद, ठीक है, कोई स्पार्क नहीं, स्विच ऑन कर दिया मैंने, स्पार्किंग शुरू, ठीक है। तो आप समझ गए कि स्विच आपका जो है वो काम कर रहा है अच्छे तरीके से, ठीक है।
तो अब देखिए, अब आपको फिर से मैंने पावर सप्लाई को, पावर केबल को निकाल दिया, ठीक है। अब देखिए इसको यहाँ कनेक्ट करना है, ठीक है, इसको यहाँ कनेक्ट करना है। तो देखिए सबको पहले फिर से यहाँ से कट कर लीजिए, कट कर लिए। फिर देखिए पूरा वीडियो देखिएगा तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये समझ में ना आए। देखिए सबसे बीच में क्या है, ग्राउंड है, ठीक है। यहाँ पे देखिए इधर लिखा हुआ है भी माइनस, इधर लिखा हुआ है भी प्लस, बीच में ग्राउंड, यानी ब्लैक वाला को ग्राउंड लिखा हुआ है, ब्लैक वाले को लेके, ठीक है, रुक जाइए, देखिए, ठीक है, भी माइनस ग्राउंड और भी प्लस, ठीक है। ब्लैक वाले को आपको डायरेक्ट सेंटर वाले में जोड़ देना है, ठीक है, बीच वाले में डायरेक्ट जोड़ देना है। एक स्लीव आप ज़रूर लगा दें, ठीक है, ठीक है, एक स्लीव लगा लीजिए और बीच वाले में इसको अच्छे से ट्विस्ट कर दीजिए। ट्विस्ट करने के बाद आपको सोल्डिंग कर देना है, ठीक है, एक आपका क्लियर। अब देखिए इस दो के लिए आपको थोड़ा सा एक काम करना है, ठीक है, इस दो के लिए इसमें वाइट वाला प्लस है, भी प्लस दिखा रहा है, और रेड वाला यहाँ पे माइनस दिखा रहा है, ठीक है। अक्सर रेड प्लस होता है लेकिन यहाँ माइनस दिखा रहा है। अब देखिए आपको दो डायोड चाहिए, ठीक है, चौवन सौ आठ ले लीजिए, चार हज़ार सात ले लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ा, दो डायोड आपको लेना है, ठीक है। देखिए इसी सर्किट से आप निकाल सकते हैं, यहाँ यहाँ डायोड लगा हुआ है, ये दोनों निकाल सकते हैं, या फिर यहाँ चार लगा, इसमें से अगर ठीक है तो ये दोनों में से चार में से कोई दो निकाल सकते हैं, लेकिन आप चौवन सौ आठ ही लगाइए, नहीं है तो मार्केट से ले लीजिए, दो रुपये में एक आएगा, ठीक है। तो उसको मैं सर्किट से निकाल लेता हूँ, ठीक है, केयर से आप निकालें, थोड़ा सा हीट होता है निकालते समय। अब देखिए ये हो गया। अब एक स्लीव ऐसा लेना है आपको जिसमें ये आसानी से चला जाए, ठीक है, ठीक है। अब देखिए अब आपको क्या करना है, हम्म। पहले वायर में आप स्लीप लगा लीजिए। स्लीप लग जाने के बाद अब देखिए वाइट वाला प्लस लिखा हुआ है यहाँ पे, भी प्लस। तो देखिए जब डायोड आप लगाएंगे तो वाइट वाले में ये वाइट वाला होगा, वाइट वाले की तरफ, यानी ये वाइट वाला ऐसे लगेगा, ठीक है। मैं दिखा दूँ एक बार, ट्विस्ट कर दूँ, ठीक है। देखिए ये जो रिघारी दिख रही है डायोड में, ठीक है, ये प्लस जिधर लिखा उसके तरफ रहेगा, ठीक है। वाइट वाले में प्लस लिखा हुआ है। और साथ ही साथ मैं इसको भी दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे भी एक स्लीव देना है आपको, ठीक है। और यहाँ पे देखिए माइनस की तरफ होगा, ठीक है। यहाँ पे रेड को भी माइनस लिखा हुआ है तो इसमें जो है उसकी दूसरे साइड होगा, ठीक है। अब दोनों आप देखेंगे तो क्लियर हो जाएगा। देखिए प्लस के साइड में आपने रेघारी दिया है, जिधर माइनस उधर रेघारी का उल्टा लगाया गया, ठीक है। ये चीज़ पे आपको गौर करना है, ठीक है। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे। अब देखिए दोनों पे सोल्डिंग कर देना है, ठीक है। ये आपका क्लियर हो गया, ठीक है। अब देखिए अब बचा ये दोनों वायर, ठीक है। तो फिर इस दोनों वायर के लिए मैं वही कहूँगा, किसी को भी कहीं जोड़ दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जहाँ पे ध्यान देना था आपको बस यहीं पे ध्यान देना है, ठीक है। इस चीज़ को आप अच्छे से देख लीजिए। फिर से मैं बता रहा हूँ, जिधर प्लस जाना है यानी वाइट से प्लस जाना है उधर रेघारी रहेगा, ठीक है। और जिधर माइनस जाना है उधर रेघारी ना रहेगा, उसकी विपरीत दिशा में रेघारी रहेगा, ठीक है। अब इस दोनों को किसी को कहीं पे जोड़ दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ जोड़ देता हूँ और इसको यहाँ जोड़ देता हूँ। आप चाहें तो इसको काट के छोटा कर सकते हैं लेग, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप अपने सुविधा के अनुसार लेग को छोटा बड़ा कर सकते हैं। हम्म, ठीक है। देखिए क्लियर हो चुका है। अब आपको क्या करना है, स्लीव को सही तरीके से लगा देना है, ठीक है। सोल्डिंग करने के जस्ट बाद ना लगाएं, थोड़ा सा रुक जाए क्योंकि ये हीट होता है।
ठीक है, उसी तरह इसे भी। दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा और आपके काम के लायक होगा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है, ठीक है, तभी लाइक करें, अच्छा नहीं लग रहा है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन जो भी कमी है वीडियो में आप ज़रूर उसको बताएं। मैं आपके कमेंट को बहुत प्राथमिकता देता हूं और आपके हर कमेंट का मैं समय पे रिप्लाई भी देता हूं। देखिए हो गया। अब मैं फिर से इसको पावर दे रहा हूं और पावर दे के चेक करूंगा। देखिए जैसे मैंने पावर दिया यहाँ पे एलईडी जल गया। ठीक है, ठीक है, तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको समझ में आया हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के ज़रूरी और इम्पोर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।